अगले दिन छे खलीफा छे दरबार मां अलिफा जा वाजी दोर हसन को उपस्तित करते हुए खलीफा हसन से कहता है कि तुम है इन दोनों के चगडे का किस से सुनो और बताओ कि इन में से कौन सच बोलता है तो हसन ने दोनों की बात वध्यान से सुनी और फिर उसने दो तेलियों को बुलवाया थोड़ी देर में दो तेली आ गए हसन ने उनसे कहा कि आप इस घड़े के तेल की जांच कीजिए और बताओ कि इस घड़े में तेल कितना है तेल ये अटले को, मित्रो तेली अटले वही जो तेल को जानता है वह तेल कितना पूरा ना है, कितने दिन का है, वह तेल के बारे में जो जांच करता हो, उससे क्या कहते हैं तेली तो इ तेली ने बोलावामा आवे छे अने किछे क्या खड़ामा तेल केटला दिवस नू जुनू छे इ बतावी ने बोलो दोनो तेलीों ने बारी बारी से तेल को देखा सुंगा और चका फिर अपना निर्णाई दिया कि खड़े का तेल दो मैने पूराना लगता है इससे ज्यादा नहीं भे बोले बनने तेलीों चे वारा फरती तेल जोयू सुंग्यू अने चाक्यू अने पची फोतानो निर्णाई आपके कड़ानू जे तेल चे इ बे मैना करता वधारे जुनू न थी बरबर बे महिनानू चे तियां सुधी नू जुनू न थी तेलीों की बात सुन कर वाजित तो खबरा गया अलिख वाजा कुशो कर बोल पड़ा हजूर मैं तो छो मैने पहले मक्का की यत्रा करने गया था तभी मैने तेल खरीदा था तेलियो को अलिख फाजा के बात सुन कर सबको वास्तविक्ता का गनान हो गया खलिफा को जञाई के लिए सुबुत मिल गया था खलिफा ने हसन को धन्यवाद दिया और वाजित से कहा कि आप ने अलिख फाजा के घड़े से तेल और मोहरे निकाली है आप उन्हें वापस कीजे और चोरी और विश्वास गात के अपराधी की सचा, भूगत ये, खलीफा ने हसन को बहुत सारा पुरुषकार दिया, खलीफा है, दर्बार में उपस्तित सभी लोगों ने हसन की सुजबूज और न्याई की पुरी-पुरी प्रसंसा की बरुबर, खलीफाना दर्बार मां सव लोको येसु कईरू हसन नी सुजबूज और न्याई नी सुकईरी पारे प्रसंसा, प्रसंसा एटले वखान कईरा, मित्रो बरुब, तो अहीं आपनी कहा नी सुजबूज थाई चे, मित्रो पुरी थाई छे, अपील एटले के निवेदन अहीं मुहावराई पाचे, जे आपने पाठ मां जोई लिधा, पची छे अभ्यास चे मित्रो बरुब, निमनले रखीत प्रस्टनों के उत्तर दीजिये, तो के अलवीक अलिक वाजाने कितने मोहर तेल में क्यो छूपाई होंगी, प्रुबर केम अलिक वाजाये मोहर तेल में क्य चाये मित्रो तो के मित्र के साथ सच्जाई ओर रिमानधारी से फ़रा व्यावार करना, चाहिए वाजिद और हसन की जगः आप होते तो क्या करते? यदि वाजिद की जगः में होता, तो अपने मित्र के साथ विश्वास खात नं करता. अगर मेहसन की जग हो ता तो भी उसकी तरह तरह की कटना की पूरी छान्बिन करता और युकती से अलिक वाजा को न्याई दिलाता नीचे लिखे संदर्ब में कहानी के पात्रों के समवाद कक्षा में बुलावाना छे बरबराना समवाद बुलावाना अलिक वाजा और वाजित जब अलिक वाजा तेल का कड़ा रखने आया था अलिक वाजा और वाजित का जगड़ा बरबर तो आ बन्नेना समवाद छे वी त्यार्थी उपासे बुलावाना छे बरबर आविरी ते बुलावी ने करवाना छे हसन ने क्या सूजबूज दिखाई थी कि कक्षा में चर्चा कीजे बरबर हसन ने क्या सूजबूज दिखाई थी बरबर तो एना द्वारा कक्षा माइट लेकि क्लास में ये चर्चा करवानी चेत्यार बाद छे स्वाध्येन प्रस्णों मिद्रो तो आप रुश्यवन वाजीत को कैसे पता चला कि बरतन में मूहरे है बरबर की जब वाजीत जब खड़े की सील तोड़कर तेल निकारने लगा तब खड़े से सीखे की आवाज आई उस ने लगा कि खड़े में तेल के निचे कुछ है इसलिए उसने सारा तेल दूसरे बर्तन में निकाल कर देखा तो उनमें से मोहरे थी एसे पता चला वाजित को अलिक वाजा और वाजित के बीच का चगड़ा क्यों हुआ था अलिक वाजा और वाजित के खड़े तेल निकाल के साथ उनमें रखी मोहरे भी निकाल ली थी तेल तो उसने फीर से भर दिया और मोहरे चूरा ली हलीक वाजा ने मक्का की यत्रा से लोड़कर करा देखा तो उनमें से मोहरे नहीं थी तो इसलिए उन दोनों के बीच जगडा हुआ खलीफा ने हसन को अपने दर्बार में क्यों बुलाया तो एक दिन है वो खलीफा अपना पेश बदल कर सहर में कुम रहे थे एक जगह उन्होंने कुछ लड़कों को न्यायादिस का खेल खेलते उव 뉴스 देखा तो वे चीपकर उनका खेल देखने लगा कोंड खलीफा बरबर तो लड़का न्याईधिस बना हुआ था उसकी समझदारी वो निर्णै करने की पतती उन्हें बहुत अच्छी लगी उन्हें लगा कि अलिक वाजा और वाजित के चगड़े को यह लड़का सुल जा सकता है इसलिए उन्होंने हसन को अपने दर्बार में पुलाया तेलियों की बात सुनकर वाजित क्यों घबराया बरबर तो के तेलियों ने खड़े में चांच किया तो उन्होंने दो मैने की पूराना तेल ही बताया इसले वाजित कबरा गया कि अब उनकी चोरी पकड़ा गई, तेलियों ने कीसे सच्चा निर्णई किया वरबर तेलियों ने तेल को देख कर, चक कर और सुंग कर, तेल को बताया कि वह दो मैने पूराना है वरबर अलिक वाजा तो छो मैने पहले मका की यात्रा में गए थे, वास्तविक्ता जानने पर खलिफाने किया निर्णे किया वरबर तो वास्ताविक्ता जानने पर वरबर हशन की सुचजगून से तेल के बारे में वास्ताविक्ता का पता चला तो खलीफिया ने नाई के लिए सबुद मिल गया उसनोंने वाजित को अलिव खाजा की मोरे वापस करने का आदेश दे दिया उसके साथ ही उन्होंने विश्वास गात के अपरात के लिए वाजित को सजा सुनाई यानि की दंड दिया और असन को पुरुषकार भी दिया निमनलिकित वाक्य कौन कीसे कहते हैं वो लिखे यह तेल का घड़ा है मैं आपके घड़ रख कर जाता हूँ तो अलिक वाज़ा वाजित से कहता है आप अपना कड़ाता खाने में रखे तो के वाजित अलिक वाज़ा से कहता है आप काजी की अदालत में चाहिए तो के लोग अलिक वाज़ा से कहते हैं आप इस कड़े की जांच कीजिए हसन तेलियों से कहता है हजूर में तो छो मैने पहले ही मक्का की यात्रा करने गया था तो यह वाकी अलिक वाजा खली फासे कहता है तो अहीं पुरू थाई छे त्यार बाजो ये स्वाध्यना प्रस्णो आपने की ये हुए प्रवाश का वरण करते हुए मित्र को पत्र लिखना है मित्रो बरब तो आतमारे पत्रा तमारी तमारी बुक मा लखवानो रेश अमेसा एड्रेस छेही कई बाजो आउसे है डाबी साइड़ आउसे ध्यान रागचो क्या तुमारे साथ भी कोई भी ऐसी घटना घटी है कि तुम्हें ज्याई के लिए किसी के पास जाना पड़ा हो यादी बनी है तो उनकी घटनाओ को विस्तार से लिखना है उसके बाद हम देखते हैं क्या है तो कि कहानी की प्रमुक गटनाओ को इस क्रम में लिखो और पूरी कहानी स्पष्ट हो सके जेसे इराग में व्यापारी अली खवाजा के पास एकजार सोने की मुहरे इखटे हो ना वरबर मुद्दा लखवाना चे जेथी करिने कहानी आखी आवी जाए तो बीजू तमें लखी सको कि उस घड़े को मित्र वाजित के तक हाने में रखाना और मक्का की यात्रा पर निकल जाना तमीर लखि शको छो जरूरत पडने पर वाजित द्वारा गड़े में से तेल निकालना और महरों को चुरा लेना अलिक वाजा और वाजित में चगड़े खलीफः से ल्याई मांगना तमें पनलखी शकाँछो पची छे खलीफः का पेस बदलकर नगर में निक़ना और हसन को मिलना पची छे हसन द्वार अतेलियो को बुलाना और महरो की चोरी का पता चलना और छेले तमें लखी सको के अलिक वाजा को मोहरे वापस मिलना वाजीत को सजावी दिते आपने मुद्धा लखी कहानी स्पर्ष्ट थाई चाई वी रिते लखानी छे निम्नांकित कहानी के चित्र एवं वाकिय उलट पुलट दिये गए है उसको पड़कर कहानी का निर्माण कीजिए और उचित सीर्षक दीजिए बरबर सेर अहिया आपनने सुखितू छे थमने आहिया चित्रों छे इ आडा अवडा आपी दीदां छे तो आ चिट्रोंने आडाओड्वडाई पाचे, तो एने लाइन मा गोठ ही ये ने अप्रेशू करवानू छे, लखवानू छे, तो पेल már पेल्वल तो कईु आउसे मित्रों तो पेल् Film कईु आउसे, तो के जोई लए जव्द है, स Fitz पेला तो जो ओ, पेलू चित्र कई आउसे, तो के आउसे, एक दिन जंगल में एक सेर आराम से सो रहा था, सेर जहां से सो रहा था, उसके पास एक बील था, उसमें एक चुँआ रहा था था, पेलू वांकिया आउसे, वरबर सो रहा था, वर बील में चुला था, उसके बाद दूसर कौन सा आएगा तो कि यहाँ आएगा सेर को सोया हुआ देखकर चुहा उसके पास गया वह सेर के सरीर पर चढ़ा और नाचने लगा तो दुसरू वाक्य यही आएगा तीसरा वाक्य तो तीसरा वाक्य इन में से कौन सा आएगा तो कि हाँ यही आएगा कि सेर की नींद खुल गई और उसने उसे गुसे से सेर के पंचे में पकड लिया चुहा रोते रोते बोला रुपा करके मुझे छोड़ दो में तुमारी मदद करूंगा पच्छी बरबद चोथु वाक्य कई आउसे मित्रो तोके चोई लई है तो आउसे एक दिन एक सिकारी चंगल में सिकार करने आया उसने सी का सिकार करने के लिए जाल बिचाया वरबद यह चोथु वाक्य आउसे पच्छी पांच मुवाक्य कई आउसे पच्छी चार बिचावेचे तो सेर उसमें फस चाता है जाल में फसे ही सेर दहाड ने लगा उसकी दहाड सुनकर चुहां वहां आया सेर को जाल में फसा देखकर अपने साथियों को बरबर बुला कर सेर को जाल से छुड़ाया बरबर ये 5 मूँउख्या आऊसे आन्ये छठू वाकिया मीत्रा अवे कईउ आऊसे अवे कईू बाकी रही गईू बरबर अईया तो कुरू थाई जाई जया आवडू आउसे छटू वाक्य सेर को चुहे और उल्च के साथ योने चाल से चुड़ाया और सीकारी से बचाया उस दिन सेर और चुहा मित्र बन गया साथ में खेलने लगा आउसे बरबर आविरी ते वाक्य क्रमा गोटी तमारे वाक्य वार्ता लखवानी छे निमन लिखीत वाक्यों में क्रिया वाचक शब्द ठून करूदारण के अनुसार फिर से लिखिए जो क्रिया दिर्शावता हो उसे क्या कहते है मित्रों क्रिया वाचक शब्द कहते हैं तो तुम्हें यहां क्रिया वाचक शब्द को लिखना है तो हम देखते हैं कि अध्या क्रिया वाचक शब्द कोन से है वरबर राधा ने संजीव को पत्र लिखा राधा ने किसको पत्र लिखा तो कि किसको तो कि संजीव को वरबर लिखा क्रिया वाचक अध्या वाचक ने बच्चों को कहानी सुनाई वरबर तो कयो सब्द छे सुनाई प्रस्ण पुछो तो किस ने तो के अध्यापक ने रात को कुत्ते भोक रहे थे तो भोक वानी क्रिया भोक रहे थे वह पटा के देख रहा था तो देख जो वानी क्रिया वेदान किता भी पट रहा था तो पट वानी क्रिया पता नहीं तनमें मेरे पास सेकब चला गया तो चला गया वो चलने की क्रिया आकास में पतं उड रही थी तो उड रही थी यानी की उडवानी क्रिया तो आब दाये क्रिया वाचक शब्दों छे मित्र बर्बर छेने सुकेवाई क्रिया विशेशान पण कई शकाई गुरुबुरु